आज हम लोग जाइनो बेसिक की स्टाइल के बारे में पढ़ेंगे कि यह किस फैमिली में पाई जाता है आएए देखते हैं और और जाइनो बेसिक की स्टाइल कहते क्यों है इसमें थोड़ा सा इसका फीगर ड्रा कर लेते हैं यह देख लेंगे इसमें समझने के लिए आपका ओवरी हो गया इस्टाइल हो गया इस्टिग्मा हो गया इसमें देखेंगे यह जो इस्टाइल है जाइनो बेसिक स्टाइल यह देखेंगे बेस आप दोवरी से निकली होई है इसके बेस से निकला हुआ है इसलिए इसका नाम पड़ गया जाइनो बेसिक स्टाइल अब मेंबर किसका है तो जाइनो बेसिक स्टाइल जैसे आप तुल्सी ओस्मम में देख सकते हैं तुल्सी में अगर जो फ्लावर लेते हैं तो जाइनो बेसिक स्टाइल आप उसमें देख सकते हैं तो यह लेमिने लेमियसी फैमिली फैमिली का एक तरह से इंपोर्टेंट करेक्टर है यह नहीं इसको लिख सकते हैं स्पेसिफिक करेक्टर है अब समझ में आगे होगा कि यह relevant से निकला होता है यह देख रहे हैं व्याइब जाईनो बेसिक स्टाइल होता है वो बेसाथ दोवरी से निकला हो यह से नाम क्या हो जाता है झाल curious नवहरी है बेसली एसका नाम पढ़ गया तो यह कमडिसिन में बहुत भणार पूछा गया है specific की ये एराइजिंग फ्राम अब तो समझ गया होंगे फ्राम दा बेस आफ आफ दा ओवरी यानि बेस आफ दोवरी से यह एराइज करता है निकलता है इसलिए इसको क्या बोल देते हैं और इस फिगर में और डिटेल में देख सकते हैं कई परकार से फिगर दिये गए हैं ले यह जब ले मेसि फैमली में तुलसी का फ्लावर यहांनि और अवस्पम का फ्लावर को डिसेक्ट करते हैं तो उसमें ध्यान से देखेंगे मैक्रोस्कोप से या डिक्रिक्टिंग से तो उसमें समझ में आ जाएगा और क्लियर हो जाता है प्रेक्टिकल यह और ऐसे आप एकदम समझ गया हूंगे कि यह बेस से जुड़ा हुआ है देख रहे हैं यह स्टाइल इसले इसको जाइनो बेसिक स्टाइल करते हैं याने इस टाइल इराइजिंग फ्रॉम दा बेस अब दोवरी कोई डाउट होगा तो पूछेंगे और क्लियर होगे आवगा इसके बारे में और आगे नेक्स्ट बताएंगे कि यह क्या करता है क्यों ऐसे होता है कैसे कैसे पौधों में किन पौधों में तो बेसिक आप डिसेक्शन करते हैं तुलसे जी का तुलसे जी के फ्लावर का उसमें आप देखते हैं और सिंक्टम के फ्लावर में इसको नोट कर लेंगे फीगर को ध्यान से देखिए फीगर में और क्लेर हो जाता है और यह जो स्टाइल है इसी को क्या बोलने पर है जाइनो बेसिक स्टाइल ठीक है